Chennai super king के कप्तान ms Dhoni के भविष्य को लेकर लंबे समय से अटकलें चल रही हैं कि वो अगले साल पीली जर्सी में आईपीएल खेलेंगे या नहीं। खासकर पिछले सप्ताह धोनी ने अगले साल आईपीएल खेलने को लेकर मिला जुला संकेत भी दिया था। csk के कप्तान अगले साल आईपीएल में खेलेंगे या नहीं, ये तो समय बताएगा, लेकिन 40 की उम्र पार कर चुके धोनी इन दिनों बल्ले से भी ज़्यादा योगदान नहीं दे पा रहे। ऐसे में धोनी के लिए csk में वापसी की संभावना भी नहीं दिख रही है। लेकिन इस बीच धोनी के फैंस के लिए एक बड़ी खुशखबरी सुनने को आ रही है। यदि अंदर के सूत्रों पर विश्वास किया जाए तो धोनी के लिए ये आखिरी आईपीएल नहीं है। माना जा रहा है कि धोनी अगले साल चेपाक के अपने घरेलू मैदान पर खेलने के लिए वापस आएंगे। दरअसल csk के एक अंदरूनी सूत्र के हवाले से कहा गया, मुझे ऐसा नहीं लगता, मुझे लगता है कि वो अपना आखिरी मैच चेपाक में खेलना चाहेंगे, जिसकी बहुत संभावना है। आईपीएल में धोनी के खेलने को लेकर इन दिनों काफी चर्चाएं चल रही है, क्योंकि पिछले सप्ताह धोनी ने खुद ही विरोधाभासी टिप्पणी की थी। वर्तमान में धोनी csk के कप्तान हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि अगले साल दो नई टीमें आनी है और मेगा नीलामी होनी है। ऐसे में बहुत सारी संभावनाएं हैं। धोनी ने पंजाब किंग्स के खिलाफ मैच के टॉस के दौरान कहा कि आप मुझे अगले साल पीली जर्सी में देख सकते हैं, लेकिन क्या मैं csk के लिए खेलूंगा, इसके आसपास बहुत सारी संभावनाएं हैं। एक साधारण कारण ये है कि हमारे पास दो नई टीमें आ रही हैं। हम रिटेन्स नीति नहीं जानते, हम नहीं जानते कि हम कितने विदेशी भारतीय खिलाड़ियों को रिटेन कर सकते हैं। इससे पहले धोनी ने इंडिया सीमेंट द्वारा आयोजित एक समारोह के दौरान एक प्रशंसक ने धोनी से उनकी विदाई के बारे में पूछा था। धोनी ने जवाब देते हुए कहा था कि जब विदाई की बात आती है तो आप आ सकते हैं और मुझे csk के लिए खेलता हुआ देख सकते हैं और ये मेरा विदाई मैच हो सकता है। ऐसे में आपको मुझे विदा करने का अवसर मिलेगा। उम्मीद है हम चेन्नई आएंगे। वो भी चाहते हैं कि वो अपना आखिरी मैच खेलें और सभी प्रशंसकों से मिले। अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।